हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो स्टूडेंट्स आज जो है चैप्टर नंबर टू स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। तो आज की वीडियो में ना तुम लोगों को बैकग्राउंड नॉइस या पोल्यूशन बहुत ज़्यादा आएगा, क्योंकि मैं जो लेक्चर हूँ घर पर बना रहा हूँ, तो प्लीज़ उसमें जहाँ इग्नोर करते रहना उस नॉइस को। तो बगैर टाइम वेस्ट किए तो ये चैप्टर नंबर टू क्या है हमारा, ये चैप्टर नंबर टू का नाम है हमारा Acid Base And Salts. तो ये आप टर्म्स क्लास सिक्स सेवन से पढ़ते हुए आ रहे होंगे साइंस की बुक में। तो उसके बाद जो है आपने अगर क्लियर हो कॉन्सेप्ट तो हमारे पास मैट्रिक में चैप्टर आ जाता है Acid Base And Salts का। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है और छोटा भी और बिल्कुल इजी चैप्टर है ये हमारे पास, बिल्कुल ईजीएस्ट चैप्टर है, तो इतना बड़ा चैप्टर नहीं है ये। तो सबसे पहले तो जानते हैं Acid होता क्या है हमारे पास, देन इसकी चीज़ों को जानते हैं। तो पढ़ेंगे क्या इस चैप्टर में हम, तो टू पॉइंट वन जो है हमारे पास हम पढ़ेंगे concept of acid and bases, यानी Acid क्या है, बेसिस क्या है, उसकी जो क्लासिफिकेशन किसे की गई है, कौन से टाइप का, कौन सी काइंड्स हैं। तो अलग अलग यहाँ पर थ्योरीज भी हमें दी गई हैं, यानी जो है लुईस की थ्योरी थी, ब्रॉन्स्टेड थ्योरी थी, अरहेनियस की थ्योरी थी, पीएच एंड पीओएच, इसमें भी जो है अलग अलग चीज़ें दी, इसमें क्या डिफरेंस है, क्या चीज़ें हैं, कॉन्सेप्ट क्या है इनका। देन लास्ट में हम साल्ट को पढ़ेंगे, न्यूट्रलाइजिंग जो है प्रोसेस को पढ़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं, हमें इसको जो है देखना पड़ेगा इस चैप्टर में। तो अब सबसे पहले तो यहाँ पर चैप्टर का हमको जो है इंट्रोडक्शन करना है। सबसे पहले चैप्टर के क्या रहा है, चैप्टर का मकसद क्या है, तो इसको समझते हैं सबसे पहले। तो बेसिकली हमारा जो वर्ड Acid है ना, ये जो वर्ड है हमारा Acid, ये किस वर्ड से आया है, यानी ये किस वर्ड से ड्राइव होकर आया है। तो Acid का जो हमारा वर्ड है ना, वो एसिडस से आया है, एसिडस। तो ये जो वर्ड है ये एक लातीनी वर्ड है, लैटिन ज़बान से लिया गया है वर्ड। और इसकी जो मायना है, मीनिंग है इसकी, इस वर्ड की जो मीनिंग है ना एसिडस की, तो वो है सोर टू टेस्ट। जब हम किसी भी Acid को टेस्ट करेंगे तो वो सोर होगा खाने में, वो खट्टा होगा खाने में, बिल्कुल। तो एसिडस की मायने ये है, तो इसी हिसाब से हमारा वर्ड आया है Acid. तो ये मतलब था Acid का। Acid कहाँ से आया है? लातीनी ज़बान से, और याद रखिएगा ये बिल्कुल बेसिक चीज़ है। तो अब आगे जानते हैं हमारे जो है डेली लाइफ में Acid कहाँ कहाँ होते हैं। हमारा कुछ लोग होते हैं ना, Acid का नाम सुनकर ही सोचते हैं यार Acid वो होता है जो यानी मूवीज़ वगैरह में दिखाते थे, Acid फेंक देते थे, यानी कि मुंह की स्किन जल जाती थी। थोड़ा उनको जो है ना इस टाइप की जो है फीलिंग आती है कि यार ये कोई ख़तरनाक चीज़ है। तो बेसिकली जो है हमारे पास Acid कहाँ कहाँ पर मौजूद है। सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट Acid H C L, हमारे जो स्टमक में मौजूद होता है, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है। एंड दूसरे भी एसिड्स होते हैं हमारे पास H two S O four, sulphuric acid जो कि बैटरीज़ में मौजूद होता है, और बहुत सारे हमारे पास Acid जो होते हैं फ्रूट्स में, फ्रूट्स में एंड जो है वेजिटेबल्स में मौजूद होते हैं। फ्रूट्स में हमारे पास मौजूद होते हैं, समझ लो तुम्हारे पास लेमन में होता है सिट्रिक Acid, एप्पल में भी एसिड्स होते हैं एंड सो ऑन। जो भी खट्टे खट्टे जो है फ्रूट्स हैं, ऑरेंज हो गया, तो इसमें जो है एसिड्स पाए जाते हैं। तो ये जो है हमारे पास यहाँ पर मौजूद होते हैं हमारी डेली लाइफ में, हम इसको जो है इंटेक भी कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं ये बुक क्या कहना चाहती है, बुक क्या कहना चाहती है। We use in our daily life large number of substances such as common salt, यानी कॉमन साल्ट NaCl जो हम यूज़ करते हैं, NaCl, sugar, vinegar, जो विनेगर हम यूज़ करते हैं ना, विनेगर समझ लो हम किसी भी अचार वगैरह बनाते हैं या कोई भी मैक्रोनी वगैरह बनाते हैं, थोड़ा सा विनेगर डाल देते हैं, भाई थोड़ा खट्टा टेस्ट आएगा, टेस्टी बन जाएगी चीज़, आहा मज़ा आएगा, तो विनेगर भी Acid है। लेमन एंड टेमारिंड, तो ये फ्रूट्स हैं और vegetables. Do these all substances have some taste, same taste? Some of these compounds have a sour flavour. इनमें से कुछ जो है ना, इनमें इनके पास क्या है, सोर टेस्ट है, खट्टा, while others have a bitter flavour. किन के पास जो है हमारे पास बिटर होता है फ्लेवर। तुमने खाई है ना चीज़ें, कुछ चीज़ें खट्टी होती हैं, कुछ नॉर्मल होती हैं, कुछ ज़्यादा मीठी होती हैं, एंड किस कुछ जो होते हैं ना साल्टी होती हैं फ्लेवर की। Example curd, vinegar, lemon and orange juice have a sour flavour. Vinegar, curd, दही and curd, lemon, orange juice, हम ये जो है हमारे पास खट्टा इनका टेस्ट होता है, तो दे आर एसिडिक। तो वो चीज़ जो कि खट्टी हों, जिनमें Acid पाया जाए तो हम उसे कहते हैं एसिडिक सब्सटेंसेस। वो सारी चीज़ें जिसमें Acid पाया जाए उसे हम कहते हैं एसिडिक सब्सटेंसेस। और वो तमाम चीज़ें जिनमें बेस पाया जाए उनको कहते हैं बेसिक सब्सटेंसेस। ये दो कॉन्सेप्ट याद करने के हैं। A salt flavour for example, जहाँ पर bitter gourd, coffee and chocolate have bitter flavour making them basic in nature, but common salt and alum have a salty taste. तो इनके पास साल्ट होते हैं, जो भी हम एन ए सी एल वगैरह करते हैं, कॉमन साल्ट जो है उनका जो है एक साल्टी जो है उनका टेस्ट होता है। तो अलग अलग टाइप के जो टेस्ट होते हैं तो ये डिपेंड करते हैं हमारे पास ये बेस है या Acid है। Making them salts. The acid are quite beneficial in the production of homeopathic and allergic allopathic medications. तो Acid जो होते हैं ना वो इंपॉर्टेंट होते हैं, यानी हमारे पास जो है मेडिकल साइंसेज में ना मैं आपको बताऊँ फार्माकोलॉजी में इनका जो है अच्छा खासा रोल होता है। होम्योपैथिक जो होती हैं मेडिकेशन एंड दूसरी भी मेडिकेशन होती है ना, इसमें हमारे पास एसिड्स यूज़ होते हैं एंड साल्ट्स भी मौजूद होते हैं। बेसिक तो यानी टूथपेस्ट वगैरह में यूज़ होते हैं, साल्ट यूज़ होते हैं और अपना जो है एसिड्स यूज़ होते हैं। तो सिरप्स एंड टैबलेट्स बनाने में batteries, paints, paper, fertilizer, detergent are also employ H two S O four acid. तो batteries, paints, paper, fertilizer, detergents वगैरह जो होते हैं हमारे पास H two S O four acid होता है। तो डिटर्जेंट हम जो है बाथरूम में जो है साफ़ करते हैं, ब्लू कलर का जो है मशहूर हार्पिक। तो दूसरे जो होते हैं इनमें बेस पड़ा होता है, उनकी पीएच बिल्कुल यानी समझ लो 1.4 पता नहीं 2.4 तक होती है। कहते हैं ना पेप्सी की भी इतनी होती है, डाल देना बिल्कुल गोरा चिट्टा हो जाएगा तुम्हारा बाथरूम। तो इनके जो है एसिडिक होती हैं ये चीज़ें। In our stomach HCl is utilized to break down carbonic acid, citric and phosphoric acids. तो हमारे जो स्टमक में होता है HCl पाया जाता है। अब आप लोग तो कहोगे कि ये इतनी ख़तरनाक सर HCl पाया जाता है, हमको कुछ नहीं होता, हमारा पेट तो जल जाना चाहिए। तो भाई वो बिल्कुल यानी इसकी जो क्वांटिटी होती है हमारे फूड के हिसाब से तो एक होती है फिक्स अमाउंट की जो होता है, तो हमें इतना नुकसान नहीं पहुँचाता। तो H two S O four जो Acid हमारी जो ब्रेक डाउन करता है फूड की, यानी carbonic, citric and phosphoric acid जो होते हैं are utilized in soda to neutralize gastric acidity. तो ये जो पूरा फंक्शन है ना, मैंने तुम लोगों को पढ़ाया था उस टॉपिक में, हमारे पास बायो का टॉपिक था ना, तो जहाँ पर स्टमक के बारे में हम पढ़ रहे थे नाइन्थ क्लास में, तो वहाँ पर मैंने पढ़ाया था कि HCl कैसे यानी जो हमारे पास स्टमक का फंक्शन होता है, यानी इतना डीप में नहीं लिखा हुआ था लेकिन मैंने तुम लोगों को पढ़ा दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा तुमको उसका। The bases are beneficial in variety of situation. तो बेसिस भी बहुत ज़्यादा जो है बेनिफिशियल होती हैं। अब ऊपर आपको लगा कि भाई Acid का इतना काम है, बैटरीज हमारी H two S O four के ज़रिए चलती हैं, और HCl का इतना काम है, हमारा जो पेट में हाजमा है तो वो भी यही करती हैं, तो भाई Acid तो बड़े काम की चीज़ है, और बेस तो पता नहीं क्या है, निकम्मी है। लेकिन भाई जो बेस है उसका भी बहुत ज़्यादा ही हमारे जो है नॉर्मल लाइफ में यूजेस हैं। तो सबसे पहले तो जो है हम यूजेस की बात कर लें, सोप हो गया हमारे पास, सोप है, दूसरे भी आइटम्स हैं हमारे पास, मैं आपको बताऊं, ये हमारे पास सोप है, हमारे पास सोप जो है उसमें पाया जाता है, शैम्पू में पाया जाता है, एंड हमारे पास टूथपेस्ट होती है जो हमारे पास टूथपेस्ट फ्लोराइड होता है उनमें, लेकिन जो है ना बेसिक नेचर की होती हैं टूथपेस्ट वगैरह। In the soap and paper industry sodium hydroxide N A O H is utilized. तो अब आप कहोगे NaOH क्या होता है, बेटा आगे हम पढ़ेंगे NaOH क्या होता है। Cement and plaster of Paris are both made from calcium hydroxide CaOH3। Ammonia is used in the production of fertilizer, ammonium ठीक है, nitrate for example used in fertilizer, silver bromide जो है हम उसको यूज़ करते हैं जो है फोटोग्राफी में। एंड कैल्शियम क्या है लिखा हुआ, calcium chloride is used as drying agent.
तो भाई बहुत सारे जो हैं बेसिस की जो एग्जांपल्स हैं हमारे पास, बहुत सारी, तो अलग अलग चीज़ें हैं, तो उसको हम पढ़ेंगे आगे क्या क्या हैं। तो अब Acid के और बेसिस के बारे में बहुत सारी थ्योरीज निकली थी, Acid होते क्या हैं, बेस क्या होता है, तो बहुत सारी थ्योरीज निकली थी। अब किसने जो है पुराने ज़माने में इतनी टेक्नोलॉजी नहीं हुआ करती थी, तो उन्होंने वहाँ से स्टार्ट की, एक आइडिया मिला उनको, देन दूसरे साइंसदान आया जो केमिस्ट आया हमारे पास, उन्होंने थ्योरी निकाली। फिर फाइनली जो है हमें लुईस की एक थ्योरी मिली, एक जो कि दोनों से थोड़ी बहुत सही थी। लेकिन जो हकदार हैं उन तीनों की जो है कभी भी वैल्यू कम नहीं होगी। तीनों की जो थ्योरीज थी वो बहुत ज़्यादा काबिल कबूल थी, क्योंकि उस टाइम पर इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, लेकिन इन लोगों ने यहाँ पर ये हमें चीज़ें प्रोवाइड की। तो इन दोनों को जो है ये एरेनियस ब्रॉन्स्टेड का नाम जो है डूबेगा नहीं, इनका जो है सर बुलंद ही है। तो अगली वीडियो के अंदर हम जो है अरेनियस थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे, क्या होती क्या है ये। आज तो बेसिकली हमारा जो चैप्टर था ना, इसका था इंट्रोडक्शन, कि चैप्टर में क्या पढ़ेंगे, क्या क्या चीज़ें हैं। तो मुझे उम्मीद है आप सब लोगों को यहाँ तक बिल्कुल क्लियर कट में समझ आ चुका होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।